Hello everyone, welcome back on my channel that is Style by Bhumika और मैं हूँ आपकी दोस्त भूमिका। आज की वीडियो में मैं आपके साथ श्रीलंकन साड़ी को कैसे drape करते हैं वो बताने आई हूँ। हालांकि मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं था कि कैसे करते हैं, मैंने भी थोड़ा इधर उधर सर्च किया, उसके बाद पता चला आ, क्योंकि मुझे एक आ, मेरे सब्सक्राइबर ने रिक्वेस्ट की थी, आ, जो कि मेरा जो महाराष्ट्रियन साड़ी drape था उसमें मैंने देखा कि कमेंट कमेंट आया हुआ है एक आ, किसी का, जिन्होंने मुझे ये रिक्वेस्ट किया और प्लीज़ कहते हुए मुझे बहुत अच्छा लगा ये जेस्चर उनका कि उन्होंने मुझे प्लीज़ कहते हुए बोला। तो मैंने कहा क्यों नहीं, अगर कोई सब्सक्राइबर, मेरे हर एक सब्सक्राइबर बहुत इम्पॉर्टेंट है और मैं उनकी हर एक रिक्वेस्ट पूरी करने की पूरी कोशिश करूँगी, आगे भी और आगे भी और हमेशा भी। तो बस उसी आ, कोशिश के साथ मैंने ये श्रीलंकन साड़ी drape करना आ, का वीडियो एक शूट किया और आपके साथ शेयर कर रही हूँ। I hope आपको ये अच्छा लगेगा। तो चलिए बहुत बातें हो गई, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's start. Hello beautiful girls, तो सबसे पहले मैं Sri Lankan typical traditional sari drape करना बताऊंगी। उसमें आपको क्या करना है, जैसा कि मैंने इस पल्लू को लिया है, प्रॉपर पूरे प्लेट्स बना लेनी है आपको ऐसे जैसा मैंने इसमें किया है, और एक पिन से सिक्योर कर लेना है आपको, ठीक है। ध्यान रखिएगा पिन से अच्छे से सिक्योर करिएगा, क्योंकि अगर आप सिक्योर नहीं करोगे और गिर गया तो पूरी साड़ी आपकी ख़राब हो जाएगी, जितनी भी मेहनत की आपने उसे प्लेट्स बनाने में। फिर आपने क्या करना, अगर आपके पास नाड़ा है तो नाड़े का यूज़ करिए, वरना ऐसी जैसे मेरे पास ऐसी डोर सी थी तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हो। उसे आपने क्या करना है, अपने पल्लू के ऊपर से, ठीक है, जो आपने ये प्लेट्स बनाई उसके ऊपर से अच्छे से नॉट बांधनी है, because not बहुत टाइट, अच्छे मतलब इतनी भी टाइट नहीं कि आपकी ब्लड सर्कुलेशन रुक जाए, बट हाँ इतना टाइट कि आगे का स्टेप ऐसा है, अगर यहाँ पे नॉट ढीली रह गई ना तो साड़ी आपकी प्रॉपर बन नहीं पाएगी और शायद खुल भी जाए। फिर आपको क्या करना है, ये जो साड़ी का पार्ट बच गया है, जो बचा हुआ है जैसा कि आप देख रहे हो, उसे आपको अपने आगे से ऐसे लाते हुए पीछे की ओर घुमाते हुए फिर आगे लाना है, ठीक है। ऐसे करके पूरा प्रॉपर आपको आगे ले आना है सारा कपड़ा जो बचा हुआ है, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, जो पूरा कपड़ा बचा हुआ है, अगर आपकी लंबी साड़ी है तो आप ज़्यादा प्लेट्स बना सकते हो। मेरे मेरी साड़ी थोड़ी छोटी थी तो उतनी प्लेट्स मैं नहीं बना पाऊँगी, तो जितनी बना सकती हूँ मैं बना रही हूँ। आपको आधे से थोड़ा ज़्यादा कपड़ा लेके प्लेट्स बनानी है और थोड़ा कपड़ा छोड़ना है, ठीक है जी। उसके बाद ये जो प्लेट्स हैं, आपने वो जो डोर बांधी हुई थी ना, या नाड़ा बांधो, उससे आपने क्या करना है, इस प्लेट को उस नाड़े के अंदर से यूँ ले जाते हुए, जैसा कि आप देख रहे हो मैं कर रही हूँ, आप गौर से देखना। और ज़रूरी नहीं है कि आप एक बार में कर लो, एक दो बार प्रैक्टिस करना तो होगा। मुझसे भी ये एक बार में नहीं हुआ है, ये मेरा दूसरे अटैम्प्ट में जाके हुआ है। और अगर आप एक बार में कर लेते हो तो आप बहुत जीनियस हो। <laughs> मैं तो यही समझती हूँ बिकॉज़ मुझसे नहीं हो पाया। फिर आपको क्या करना है, ये जो रेस्ट कपड़ा बचा है इसे आपको फिर से ऐसे राउंड ले जाते हुए पीछे से यूँ आगे की ओर लेके आना है, ठीक है। फिर ये जो आगे कपड़ा आ रहा है उसे आपने ये जो प्लेट्स बाहर की ओर निकाली है ना उसके नीचे से, जैसा कि आप देख ही रहे हो, फिर अंदर की ओर टक कर देना। और ऐसे आपने पूरे चारों तरफ जो भी बाहर की ओर कपड़े दिख रहे हैं उसे अंदर की ओर टक कर लेना है अच्छे से, ताकि अच्छी फिनिशिंग आए और अच्छा लगे देखने में भी, ठीक है। उसके बाद ये जो प्लेट्स आपने बाहर की ओर निकाली है ना उसे आपने स्प्रेड करना है अलग-अलग, तो प्रॉपर प्लेट्स आपकी दिखनी चाहिए। तो आपको बहुत ज़रूरी है कि उस टाइम आप अच्छे से प्लेट्स बनाओ और बाहर की ओर सही से निकालो ताकि पूरी प्रॉपर प्लेट्स आएँ, ठीक है। और फिर आपको पूरी प्लेट्स को स्प्रेड करना है जहाँ तक आप कर सको। अगर आपकी, मैंने जैसा पहले बताया, जितनी ज़्यादा प्लेटें बनाओगे उतनी ज़्यादा पीछे तक जाएंगी। अगर आप गूगल सर्च करके देखोगे ना तो उनकी पूरी पीछे तक प्लेट्स जाती है। मेरी साड़ी थोड़ी छोटी थी तो शायद इसलिए बाहर पीछे तक नहीं जा पाई, वरना जाती। फिर जो आपने पल्लू में प्लेट्स बनाई है ना उसे आप थोड़ा बाहर की ओर खींचो, क्योंकि कुछ प्लेट्स अंदर की ओर हाइट थी तो मैंने उसे बाहर की ओर खींच के बाहर कर लिया। और बस यही एक प्रॉपर लुक है ट्रेडिशनल श्रीलंकन ड्रेप, ठीक है। आप बताइएगा आपको ये कैसा लगा, मुझे तो बहुत प्यारा लगा और आई होप आपको ये पसंद आया होगा। तो अब मैं सेकंड अपने ड्रेप पे मूव करती हूँ, जो कि श्रीलंकन धोती ड्रेप है, जो कि मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे रिक्वेस्ट की थी, तो उनके रिक्वेस्ट पे मैंने ये किया है। इसमें आपको क्या करना है, दोनों साइड से बराबर साड़ियाँ लेनी है, दोनों साइड, ओके। उसके बाद ये नॉट बांधनी है, जैसे सेम महाराष्ट्रियन साड़ी का स्टेप होता है ना, बस एक दो चेंजेस हैं, बाकी प्रॉपर वही है, ठीक है। ऐसे नॉट बांध देनी है। फिर आप जब स्प्रेड करोगे, ये देखो जैसे पीछे कपड़ा बचेगा, आ, ये तो ऑब्वियस सी बात है ना, आप कोई चीज़ निकालोगे तो पीछे तो कपड़ा रह ही जाता है। तो वो कपड़े को आपको आगे, ठीक है, आगे अच्छे से सिक्योर करना है। अगर आपको लगता है खुल जाएगा तो एक सेफ्टी पिन से इसे पिन अप कर लेना तो सिक्योर रहेगा। फिर अपने लेफ़्ट हैंड साइड वाले कपड़े का पोर्शन जो है उसे अपने पैरों के बीच से, लेफ़्ट हैंड साइड वाले पैरों के बीच से यूँ निकालना है और आपको यूँ प्लेट्स बनानी है, ठीक है। प्रॉपर अच्छे से प्लेट्स बनाएगा। एक्चुअली एंड में आप देखोगे ना, इसमें थोड़ा मुझे कम फिनिशिंग लग रही है। अगर यहाँ पे मैंने इसकी जगह एक जॉर्जेट की कपड़ा मतलब साड़ी यूज़ की होती ना तो बहुत प्यारा लुक आता। मतलब सारे स्टेप तो सेम ही होने हैं, कुछ अलग नहीं होना है। बट होता है ना कोई कोई साड़ी से वो लुक नहीं आ पाता, तो उसके साथ सेम इस साड़ी के साथ, बिकॉज़ ये सिल्क की है। अगर आप जॉर्जेट यूज़ करोगे तो बहुत अच्छा होगा। जैसे कि लोग इसमें ना ये मोस्टली क्या होता है ना, ये drape कर जो होती है वो जो डांस हो करते हैं ना लोग, उनके लिए होती है। फिर आपको क्या करना है, जैसा कि आपने वहाँ पे सेम पीछे प्लेट्स बना के पीछे की ओर टक कर दिया, अब आपको क्या करना है, ये जो लेफ़्ट है राइट हैंड साइड वाला जो पार्ट है उसे अपने पैरों के बीच से नहीं लेके जाना है, ठीक है। बिल्कुल भी नहीं, ये गलती मत करिएगा। आपको इसको सामने से ही इसमें प्लेट्स बनानी शुरू कर देनी है, ठीक है। और इसमें पूरी प्लेट्स बनाने के बाद आपको इसे आगे को टक करना है, ठीक है। इस धोती साड़ी में श्रीलंकन में जैसे महाराष्ट्र में तो एक साइड में जाके ऊपर पल्लू आ जाता है, इसमें क्या होता है, इसमें दोनों साइड प्लेट्स होती हैं। इसकी यही स्पेशलिटी है कि इसकी दोनों साइड प्लेट्स होती हैं, ठीक है, ताकि आप अच्छे से मूवमेंट्स कर सको जब आप डांस कर रहे हो तो आप एकदम फ्री रहो, आपके पास कोई पल्लू वगैरह कुछ ना हो जिससे कि आपको दिक्कत हो। तो ये इस हिसाब से होती है, ठीक है। तो आपको अपने हाइट को मेज़र करके उस हिसाब से अपने पल्लू को एडजस्ट कर लेना है, आगे पीछे दोनों साइड, ठीक है। और ये बस तैयार। और आप थोड़ा बहुत देख लो अगर इधर उधर कुछ होता है, बस यही है। जैसा कि मैंने बोला, अगर आप जॉर्जेट की साड़ी लोगे ना तो प्रॉपर लुक आएगा। खैर इसमें भी आ रहा है, ऐसा नहीं है, बट थोड़ा सा मैं कम सेटिस्फाई हुई हूँ, ठीक है।
सो, आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ बताइएगा। आपके लिए हेल्पफुल रहा आपको जैसे मैंने drape करने की कोशिश की है जैसे बताया बिकॉज़ मेरा भी ये फ़र्स्ट टाइम था तो मैंने पूरी अपनी बेस्ट देने की कोशिश की कि मैं सही से आपको बता पाऊँ और आपको समझ आए। तो बस उसी कोशिश के साथ मैंने ये वीडियो बनाया। आई होप आपको पसंद आया। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे कि आने वाली हर वीडियो की मेरी नोटिफिकेशन मिलती रहे। और मेरा Instagram handle style by Bhumika के ही नाम से है, आप जाके वहाँ भी मुझे फॉलो करो। और चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए lovelove, बाय बाय।